एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं अबरा की लुगाई सबकी भौजाई। आखिरकार BRICS में छह देश शामिल हुए पर अपना पड़ोसी शामिल नहीं हुआ, जिसके बाद बौखलाए हुए पड़ोसी ने क्या कह दिया। और उससे भी बड़ी आश्चर्यजनक बात, पाकिस्तानी मीडिया भारत के chandrayaan 3 के सपोर्ट में आई। जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ BRICS में आखिर प्रेसिडेंट रामाफोसा ने ऐसा क्या कह दिया था, जयशंकर और पीएम मोदी अपनी हंसी रोक नहीं पाए। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। वैसे बात करें भारत के chandrayaan 3 को लेकर तो दक्षिणी ध्रुव के करीब पहुंचकर इतिहास रच चुका है। तीन दिन बाद कोमा से बाहर आया पाकिस्तान, और वो भी पाकिस्तान की सरकार तब बाहर आई जब पाकिस्तान की वो जनता जो पढ़ी लिखी है उन्होंने भारत की तारीफ करना शुरू किया और अपनी सरकारों और संस्थानों को कोसना शुरू किया। तब जाकर उनकी सरकार ने तीन दिन बाद भारत को इस मिशन के लिए बधाइयाँ दी। पाकिस्तान का प्रसिद्ध अखबार है डॉन न्यूज, इसने chandrayaan 3 मिशन की तारीफ करते हुए संपादकीय लिखा और जिसमें कहा पाकिस्तान की सरकार और संस्थाओं को भारत से सीखना चाहिए। भारत का सफल chandrayaan 3 मिशन वास्तव में ऐतिहासिक है, क्योंकि ये यान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास उतरने वाला पहला मिशन बन गया है। इसके अलावा इस उपलब्धि के साथ भारत अमेरिका, रूस और चीन सहित उन चुनिंदा देशों के क्लब में चला गया है जहां चंद्रमा की सतह पर जिन्होंने उतरा और कंट्रोल लैंडिंग हासिल करी है। हालांकि डॉन न्यूज आगे लिखता है कि आधुनिक भारत में बहुत कुछ गलत है, खासकर हिंदू बहुसंख्यक सरकार जो नीति चला रही है, लेकिन ये जो उपलब्धि है ये सराहना का पात्र है, क्योंकि हमारे पूर्वी पड़ोसी ने कम बजट में वही हासिल किया है जो अमीर देशों ने बड़ी रकम खर्च करके हासिल किया है। संपादकीय में आगे लिखा गया है कि करीब एक दशक पहले भारतीय ने मंगल ग्रह पर मंगलयान ऑब्जर्वेशन मिशन को भी सफलतापूर्वक लॉन्च किया था, जबकि 2019 में चंद्रयान 2 के विफल होने के बाद फिर से चंद्रमा के मिशन में सफलता पाई। अब डॉन ने जो अगली लाइन लिखा है वो बेहद खास है। इन्होंने लिखा है कि शायद भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का सफलता का राज क्या है, सरकार द्वारा लगातार समर्थन, भारतीय इंजीनियरों और वैज्ञानिकों की क्वालिटी और समर्पण, जिसकी वजह से कठिन मिशन भी संभव हो सके। डॉन ने आगे लिखा है कि हालांकि तुलना सही नहीं है, फिर भी पाकिस्तान के लिए भारत की अंतरिक्ष सफलता से सीखने के लिए बहुत कुछ हो सकता है। पाकिस्तान का अंतरिक्ष कार्यक्रम भारत से पहले लॉन्च किया गया था और इसमें मामूली सफलता मिली, जैसे कि 1960 के दशक के शुरुआत में डॉक्टर अब्दुल सलाम जैसे दिग्गजों की निगरानी में रॉकेट लॉन्च किया गया था। 1960 में हम एक सैटेलाइट बद्र वन को अंतरिक्ष में भेजने में सफल रहे। खैर, पहली बार पाकिस्तानी मीडिया ने बिल्कुल सही बात कही है टेक्नोलॉजी के मामले में और स्पेस एजेंसी के मामले में। बाकी तो वो कुछ न कुछ बकवास डालते ही रहते हैं, पर हाँ, chandrayaan 3 का दीवाना हुआ पाकिस्तानी मीडिया ये साफ-साफ देखने को भी मिला। हालांकि पाकिस्तान की सरकार पहले सोच रही थी बधाइयाँ दूं या ना दूं, लेकिन तीन दिन बाद आखिरकार उन्होंने बधाइयाँ दे दी। हालांकि सिर्फ यही एक एग्जाम्पल नहीं है, chandrayaan 3 मिशन को सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त सराहना कर रही है, बल्कि ये भी एक शख्स हैं जिन्हें आप देख सकते हैं, इन्होंने यूके को जवाब दिया है और बड़ा अच्छा वाला जवाब दिया है इन्होंने यूके को। हमने आपको बताया था कि किस तरीके से यूके के एक जर्नलिस्ट पैट्रिक ने कहा था कि भारत को 2.3 बिलियन पाउंड वापस कर देना चाहिए जो हमने उन्हें मदद के तौर पर दिया था। पाकिस्तानी क्रिकेट एनालिस्ट हैं मोहसिन खान और इन्होंने जवाब दिया है कि chandrayaan 3 के बारे में जो जर्नलिस्ट पैट्रिक ने कहा उनको बरनोल भेज देना चाहिए, इन्हें बरनोल भेजें, मतलब कि इनको बरनोल दे दो लगाने के लिए। कहने का अर्थ ये है कि इनका कहना था कि ये भारत की सक्सेस से जल रहे हैं और पचा नहीं पा रहे हैं, जिसके वजह से ये ऐसा कह रहे हैं। हालांकि इन्होंने अपनी बातों में बहुत सारी चीज़ें कही हैं। इन्होंने कहा कि गोरे बंदे परेशान हो गए हैं। बहुत सारे पाकिस्तानियों की तरफ से भी भारत को बधाई संदेश आ रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है, कम से कम सही चीज़ पर अब ये लोग बोल तो रहे हैं। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ BRICS की भी बात आ रही है। BRICS में पाकिस्तान कैसे घुसना चाहता था और उसका आयरन बिरादर किस तरीके से घुसाना चाहता था, ये बिल्कुल भी छिपा हुआ नहीं है। BRICS में शामिल करने के लिए चाइना ने न जाने कौन-कौन से पापड़ बेल दिए होंगे। आपको बता दें, ऐसा हो नहीं पाया। ऐसा क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि वहां पर कहा जा रहा है भारत का डेलीगेशन मौजूद था जिन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, किसे चुनना है और किसे नहीं चुनना है। एक दो नहीं बल्कि 22 देशों के नाम थे और इन 22 देशों में एक नाम पाकिस्तान का भी बताया जाता है। पर भारत ने यहाँ पर जिस तरीके से चुना, ज़्यादातर देश वही निकले जिनके भारत के साथ बहुत गहरे संबंध है। कहा जाता है कि पाकिस्तान ने BRICS की सदस्यता के लिए चीन और रूस के सामने कई बार हाथ जोड़े। इसके बावजूद इन दोनों देशों ने भारत की आपत्ति को देखते हुए पाकिस्तान के नाम की सिफारिश तक नहीं की। पाकिस्तान की जगह पर BRICS में सऊदी अरब, ईरान, संयुक्त अरब अमीरात, अर्जेंटीना, इथोपिया और मिस्र को शामिल किया गया।
अब पाकिस्तान अपनी हालत और फेल हो चुकी कूटनीति को लेकर शर्मिंदा है। ऐसे में पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने इस मामले में सफाई दी है। पाकिस्तान विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता मुमताज जहरा बलूच, इनका कहना है कि हमने कोई औपचारिक अनुरोध नहीं किया था उसमें शामिल होने के लिए। ये तो हो गया कि अंगूर खट्टे हैं। पाकिस्तान ने कहा कि भैया हम तो बहुपक्षवाद का समर्थन करते हैं, ऐसा नहीं कि गुटबाजी का हम समर्थन करते हैं। खैर, अंगूर खट्टे हैं ये बात तो बिल्कुल सही साबित हो रही है। लेकिन एक समय आया, यहाँ पर एक वीडियो आप देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको ठहाके लगाते हुए पीएम मोदी और एस जयशंकर नजर आएंगे। पहले इस वीडियो को आप देखिए। दरअसल इस वीडियो में हो क्या रहा है, इस वीडियो में ये हो रहा है कि दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति भारत को ये कह रहे हैं कि हमने आपको चीता दिया क्योंकि आप इन बड़े बिल्लियों को संभालने का ताकत रखते हो। आप बताओ कि आपको और भी चीता की ज़रूरत है क्या। खैर, इसी बात पर पीएम मोदी भी हंस पड़े और पीछे डॉक्टर एस जयशंकर जिन्हें आप देख रहे हैं वो भी हंस पड़े। खैर, BRICS मीटिंग खत्म हो चुकी है और BRICS का विस्तार भी हो चुका है। अब दुनिया इंतजार कर रही है एक चीज़ का, और वो चीज़ क्या है? वो है कि क्या BRICS करेंसी लॉन्च होती है। पाकिस्तान BRICS में शामिल होना चाहता था कई कारणों से। दरअसल पाकिस्तान को वो सारे फायदे चाहिए जो फायदे BRICS की बैंक देती है। पर सवाल ये उठता है कि पाकिस्तान के शामिल होने से बाकी देशों को क्या फ़ायदा होगा। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।